शुरुआत में हमने नाम के एक लड़के को देखते हैं जो एक नंबर का playboy था क्योंकि उसका एक ही वक्त पर पाँच से भी ज़्यादा लड़कियों से अफेयर चल रहा था। फ़िलहाल वह अपने गर्लफ्रेंड के साथ होटल रूम में था। वह अपनी गर्लफ्रेंड को कहता है कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ और तुम्हारे लिए किसी भी हद तक जा सकता हूँ। वह भोली भाली लड़की उसकी मीठी मीठी बातों में आ जाती है क्योंकि इस बात से अनजान थी कि मैं उससे मिलने वाली हर लड़की को सैंड यही बात बोलता है। इसके बाद वह दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। कुछ टाइम बाद मिंक उसकी दूसरी गर्लफ्रेंड की कॉल आती है, लेकिन वो ऐसी सिचुएशन को हैंडल करना अच्छे से जानता था। वह अपनी रूम वाली गर्लफ्रेंड को ऐसे लिखाता है कि जैसे वह अपनी दादी से बात कर रहा हूँ और इस तरह वह अपनी दोनों गर्लफ्रेंड को बेवकूफ़ बना देता है। अब कॉल काटने के बाद अपनी गर्लफ्रेंड के साथ दोबारा इंटरनेट होता है, लेकिन कुछ टाइम बाद बोर हो जाता है और उसे कहता है कि मुझे काम के लिए नहीं जाना है। वह अपनी गर्लफ्रेंड के पास से पैसे निकालकर अपनी दूसरी गर्लफ्रेंड के घर पर जाने से पहले कौन सा सुखदेव अपनी जेब में रख लेता है।